Hello dear online students, welcome back to our channel. I hope you all are really doing well. So dear students, last time पे मैंने कुछ लेक्चर सीरीज स्टार्ट की थी S-Block Elements के ऊपर में for IIT JEE students and NEET advance class 11 students. So further उसी लेक्चर सीरीज को आगे बढ़ाते हुए मैं आज डिस्कस करूँगा S-Block Elements को। इससे पहले के जो पार्ट है उसमें मैंने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को स्टार्ट किया था, तो जिन्होंने इससे पहले का लेक्चर नहीं देखा है आप लोग देखिए, हमारे चैनल पर अवेलेबल है। साथ ही साथ फर्दर नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर को हम लोग, आज के टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है it is based upon physical properties and chemical property. इससे पहले की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है हमने कंप्लीट कर ली है, आप आई होप आप लोगों ने पढ़ ली होंगे और उसको हमने समझ लिया होगा। सो फर्दर आज जो है हम अगली फिजिकल प्रॉपर्टी जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दैट इज द कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, जैसा हम जानते हैं कि जो ग्रुप वन और ग्रुप टू एलिमेंट्स हैं ये मेटल्स हैं आपके जनरली। तो जब ये मेटल्स हैं तो दोनों ही क्या होंगे आपके पास, both alkali metals and alkaline earth metals are good conductor of, are good conductor of, conductor of heat and electricity, heat and electricity. तो हीट और इलेक्ट्रिसिटी के कैसे हैं ये गुड कंडक्टर्स हैं आप। अब एक चीज मैं आपको बता दूँ स्टूडेंट यहाँ पे कि जो आपके पास में इलेक्ट्रिसिटी का जो कॉन्सेप्ट है it is basically depend upon, किस पे डिपेंड करता है आपका, it is basically depend upon free electrons. किस पे डिपेंड करता है आपका, it based upon free electrons. Free electrons होंगे अवेलेबल वैलेंस शेल में, वहाँ पे क्या होगा आपके पास में इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होगी। और हायर क्लास में जाके आप लोग पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रॉन किस तरीके से वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड की तरफ भागता है, है ना, ट्रांजिशन होता है इलेक्ट्रॉन्स का एक लेवल से दूसरे लेवल पर, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है। तो जनरली अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो अल्कलाइन अर्थ मेटल और अल्कली मेटल में अल्कलाइन अर्थ मेटल की कंडक्टिविटी, ठीक है, ज़्यादा होती है इन कंपेरिजन टू किसके, अल्कली मेटल्स के। रीजन क्या है कि जो अल्कलाइन अर्थ मेटल है इनके पास दो इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है और जो अल्कली मेटल्स है इनके पास सिर्फ एक सिंगल इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, है ना। इसके बाद दो इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है और यहाँ पे क्या आपका सिंगल इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल में। जो अल्कली अल्कलाइन अर्थ मेटल है इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टूडेंट्स मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, इट वाज एन एस टू। और जो अल्कली मेटल्स है इनका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इट इज एन एस वन। यानी कहने का मतलब ये है कि इनके वैलेंस शेल में एक दो इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है और इनके वैलेंस शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है। तो इससे ये पता चलता है कि आपके पास में अल्कलाइन जो अर्थ मेटल्स हैं these are the good conductor of electricity, ठीक है। Now <clears throat> further moving on another point, we will discuss the photo electric effect, है ना। हम लोग डिस्कस करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट।
Photo electric effect. तो जिन स्टूडेंट्स को पता नहीं है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता क्या है, मैं एक बार थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ आप लोगों को कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता क्या है। तो स्टूडेंट्स, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में होता क्या है कि आपके पास में मान लो एक मेटल है, एक मेटल है, कंडक्टर है, मेटल है, इस पर क्या होता है कि एक सर्टेन अमाउंट की लाइट रेडिएशन इस पर फॉल करती है, है ना, एच न्यू एनर्जी लाइट रेडिएशन आपकी फॉल करती है, और जैसे ही फॉल करती है तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी मिलते ही इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होता है, और इस फिनोमेनन को बोलते हैं हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ठीक है, तो आपने जो सेकंड चैप्टर पढ़ा होगा आपका पार्टिकल नेचर में, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, जहाँ से आपकी प्लांक्स क्वांटम थ्योरी वगैरह स्टार्ट होती है। तो जनरली होता क्या है कि इलेक्ट्रॉन का इजेक्ट करना बेसिकली किस पे डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ मेटल पे, कि मतलब अब हर एक मेटल का एक डिफरेंट बिहेवियर होगा इस रेडिएशन के लिए। कहने का मतलब ये है कि कुछ मेटल क्या होगा कि कम रेडिएशन में भी इलेक्ट्रॉन दे देंगे और कुछ मेटल्स को ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कराने के लिए। तो जनरली जो फोटो जो इलेक्ट्रॉन का इमिट कराना है, इस फिनोमेनन को हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोलते हैं। और ये जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है, it is inversely proportional to ionization energy. Student, इस बात को ध्यान से समझना, मेरी बात को जो मैं बोल रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि जैसे ही इस पर लाइट फॉल करी, इसने इलेक्ट्रॉन निकालना शुरू किया, तो इलेक्ट्रॉन निकालना शुरू किया तो कहने का मतलब ये कि जो वो मेटल, वो मेटल सरफेस इजीली इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करवाएगा जिसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या होगी, कम होगी, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन को लेस एफिशिएंटली होल्ड करके रखेगा। ठीक है, तो जो जिस, जिसके पास इजीली इलेक्ट्रॉन को लूज करने की टेंडेंसी होगी वो एक अच्छा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो कर सकता है। तो इसी वजह से जो अल्कला, अल्कली मेटल्स होते हैं, जनरली अल्कली मेटल्स जो होते हैं आपके पास में, जनरली जो आपके पास में अल्कली मेटल्स हैं उनको किसमें यूज किया जाता है, alkali metals are used in, are used in photocells, are used in photocells, है ना, फोटोसेल्स में। तो फो-, जो अल्कली मेटल्स हैं उनमें भी कौन से वाले आपके जनरली तीन है, अ, पोटेशियम, रुबिडियम और caesium. Caesium is the most common which is used in alkali metals. एक पॉइंट यहाँ से याद रखना आप लोग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पॉइंट ये है कि आपके पास में जो सीजियम है, जो सीजियम है आपके पास में, it is majorly what kind of cell, it is, it have the lowest work function, है ना, मोस्ट सूटेबल मेटल। अगर कोई आपसे पूछता है कि फोटो सेल्स के लिए कौन सा ज़्यादा सबसे सूटेबल है, तो most suitable metal, metal as of, as it have lowest work function, as it have lowest work function. Work function का मतलब क्या होता है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी, है ना, मिनिमम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, मतलब इतनी एनर्जी चाहिए कि जहां से इलेक्ट्रॉन क्या होगा आपका इजेक्ट होना शुरू होगा। तो मिनिमम, एक मिनिमम पॉइंट होगा, वहीं से, उसी फ्रीक्वेंसी से आपका इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू होगा, उससे नीचे नहीं होगा, उससे ऊपर तो होगा ही होगा लेकिन उससे नीचे नहीं होगा। तो इसीलिए उसको क्या बोलते हैं हम लोग, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं, वर्क फंक्शन भी बोलते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना है फोटो सेल्स के बारे में। Now moving further, we are going to discuss one of the important property of this metal, uh, this, uh, these metal, that is flame test.
ठीक है, हम लोग डिस्कस करेंगे फ्लेम टेस्ट को। तो flame test is one of the important aspect of the discussion. तो फ्लेम टेस्ट में होता क्या आपका, आपको समझाता हूँ कि किस तरीके से फ्लेम टेस्ट है। तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है कि आपके पास में दो लेवल है, एनर्जी के लेवल है। तो यहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन डिसाइड कर रहा है और जैसे ही इस पर एनर्जी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन शो करेगा, यानी ऊपर जाएगा, एब्जॉर्प्शन होगा। यहाँ पे लाइट का क्या होगा आपका, एब्जॉर्प्शन होगा। लेकिन होता क्या है आपके पास में कि जैसे इसके पास में सर्टेन फ्रिक्वेंसी ऑफ लाइट मिलेगी, मतलब ए, कुछ टाइम बाद, यानी approximately ten to the power minus eight second के बाद में, ये क्या करता है, एक्साइटेड स्टेट से, ये आपकी ग्राउंड स्टेट है, इस एक्साइटेड स्टेट से इलेक्ट्रॉन नीचे की तरफ आएगा और जब वो नीचे आएगा तो कुछ सर्टेन अमाउंट का रेडिएशन एमिट करेगा। ठीक है, यहाँ से क्या होगा आपका रेडिएशन एमिट करेगा। और ये जो एमिशन होता है विजिबल रीजन में पड़ता है जनरली ना, ये विजिबल रीजन में पड़ता है, यानी 450 नैनोमीटर से 750 नैनोमीटर तक का आपका, अ, अ, मतलब ये एमिशन की फ्रीक्वेंसी, अ, वेवलेंथ होगी। तो अगर ये विजिबल रीजन में पड़ेगा तो हम क्या कर सकते हैं, इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, we can easily observe it. ठीक है, मैं दोबारा बता रहा हूँ, आप ध्यान से समझना इस चीज़ को। मैं ये बोल रहा हूँ कि यहाँ पे जो आपके पास में इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, ये इलेक्ट्रॉन क्या है आपका, एक्साइट करेगा from its ground state to excited state. अब जब ये नीचे की तरफ आएगा तो नीचे की तरफ आने पर ये क्या करेगा, रेडिएशन को एमिट करेगा। ठीक है, और जो ये रेडिएशन एमिट होगा, अगर ये विजिबल रीजन में हमें दिख रहा है, मतलब विजिबल रीजन में पड़ रहा है ये रेडिएशन का जो एमिशन है, तो हम उसको क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, तो हर एक, हर एक जो मेटल होता है आपके पास में, जो इस ग्रुप में हर एक मेटल जो है अवेलेबल है, उसका एक कैरेक्टरिस्टिक कलर होता है। ठीक है, और इसको देखते कैसे हम लोग, देखो यहाँ पे आपके पास में एक बर्नर लगा रहता है, इस तरीके से हम लोग बर्नर के पास ले जाएंगे, बर्नर है इस तरीके से बर्नर है। अब होता क्या है कि यहाँ पे एक प्लेटिनम का लूप होता है, तो इस प्लेटिनम के लूप में क्या करते हैं हम लोग, मेटल को, जिस भी मेटल का हमें फ्लेम टेस्ट करना है उसको हम लोग कैरी आउट करवाएंगे और उसको इसके पास ले जाएंगे। ठीक है, तो फ्लेम टेस्ट इसी को बोलते हैं हम लोग। तो होगा क्या वहाँ पे कि कुछ टाइम बाद आपका एक कैरेक्टरिस्टिक कलर अपीयर होगा। यहाँ से होना क्या है कि एक कैरेक्टरिस्टिक कलर अपीयर होगा, कैरेक्टरिस्टिक कलर अपीयर होगा यहाँ से। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखना कि किस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं। ना यहाँ पे अगर हम लोग देखें कि अदरवाइज, अ, हर एक मेटल आपका, अ, इस तरीके का कलर शो करता है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना कि beryllium and magnesium, beryllium and magnesium, beryllium and magnesium does not exhibit, does not exhibit, does not give लिख लो फ्लेम टेस्ट, ये फ्लेम टेस्ट नहीं देते। अभी फ्लेम टेस्ट देते क्यों नहीं है, इसके पीछे रीजन है कि जो बेरिलियम और मैग्नीशियम है इनकी आयनाइजेशन एंथैल्पी भी बहुत ज़्यादा है, यानी इनको बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराने के लिए। ठीक है, और वो, वो बहुत ज़्यादा क्योंकि उनका क्या है, स्मॉल साइज है। तो आप लिख सकते हो due to their small size, due to their small size, due to their small size they have high ionization enthalpy, high ionization enthalpy, so required, so required high energy, required energy for transition of electron, for transition of electron, just a second, for transition of electron. Electron को एक्साइट कराने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बहुत हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी को देना पड़ेगा, ठीक है, इसको ध्यान रखना। <clears throat> ऐसा नहीं कि यहाँ पे ट्रांजिशन होगा नहीं, बट वो ट्रांजिशन आपको विजिबल, मैंने बताया ना विजिबल रीजन में फॉल करेगा तभी आप उसको देख पाओगे। तो कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे ट्रांजिशन होते हैं लेकिन उसको हम लोग देख नहीं पाते, उसके लिए हमें स्पेशल इंस्ट्रूमेंट चाहिए होते हैं। तो कुछ ट्रांजिशन अगर यूवी रीजन में तो हमें यूवी इंस्ट्रूमेंट चाहिए, है ना, उस तरीके का रेडिएशन चाहिए, तो जिसको हम क्या करेंगे, विजिबल हो पाएँगे, देख पाएँगे। तो यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके से बनता है कि कलर पूछ लेता है कई बार वो हर एक उसका ना, एक कई बार ऐसा होता है कि वो कलर पूछ लेता है, तो इसलिए आपको यह है कि कलर याद तो होने ही चाहिए। जैसे आपके पास में लिथियम है, उस करके let me take the another colour because it is not visible that much. So if, if you talk about lithium, if you talk about lithium, है ना, लिथियम का जो कलर है आपका that is your crimson red. ये कैसा है आपके पास में क्रिम्सन रेड का कलर, तो आप लोग ये कलर भी याद रखिएगा। उसी तरीके से सोडियम है, तो सोडियम का जो कलर होता है that is your golden kind of colour, golden yellow कह सकते हैं आप, येलोइश टाइप कलर देता है। उस तरीके से जो रेड है, रेड आपका वॉयलेट देता है, ठीक है। उसी के बाद आपका रुबिडियम है, तो रुबिडियम आपका रेड वॉयलेट देता है, और सीजियम है तो सीजियम आपका ब्लू कलर देता है। तो ये क्रिम्सन रेड देगा, सोडियम आपको गोल्डन येलो देगा, है ना। अ, आपका देखा होगा आपने सोडियम बल्ब भी होते हैं येलो कलर के। <clears throat> रुबिडियम आपका रेड वॉयलेट देगा, सीजियम आपका ब्लू देगा। अपार्ट फ्रॉम दैट जो <clears throat> डिफरेंट और अदर ग्रुप्स हैं, जैसे बेरिलियम हो गया, इस अल्कलाइन अर्थ मेटल के अंदर का लोग देखें तो बेरिलियम और मैग्नीशियम तो कलर आपका शो नहीं करते हैं, लेकिन उसी तरीके से आपके पास में जो कैल्शियम है it, it will give brick red, है ना, ब्रिक का जिस तरीके से रेड कलर होता है, थोड़ा डल टाइप का जो रेड होता है वो, है ना। स्ट्रॉन्शियम जो है आपका डार्क रेड, डार्क रेड, ठीक है। और जो बेरियम है आपका एप्पल ग्रीन। तो ए से याद रखिए एप्पल एंड ए से बे, बेरियम का ए है ना आपका लास्ट में, तो याद रखना एप्पल ग्रीन। इस तरीके से याद रख सकते हो आप लोग। स्ट्रॉन्शियम का आर है तो डार्क रेड है ना, आर इधर भी आ रहा है और इधर भी आ रहा है। कैल्शियम में आपका ब्रिक रेड रहेगा, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पे रुबिडियम है तो आर से रेड और देन बी मतलब वी से आप साउंड कर सकते हो वॉयलेट, रेड वॉयलेट है ना, रेड आर आपका <clears throat> पोटेशियम है अगर यहाँ पे, पोटेशियम, तो पोटेशियम का आपका वॉयलेट होने वाला है। ओके, सोडियम है तो सोडियम आपका गोल्डन येलो एंड, uh, लिथियम है आपका तो crimson red. These are the colour that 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 are exhibited by exhibited by alkali metals and alkaline earth metal students. Okay, so now further we moving ahead, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो कि स्टेबिलिटी को भी समझाती है, that is standard electrode potential. Standard electrode या आप ऑक्सीडेशन के टर्म में लिखिए तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। तो इसको समझना एक्चुअली क्या चीज़ है, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। इससे एक्चुअली हम लोग क्या निकालते हैं, यहाँ से हम लोग निकालते हैं रिड्यूसिंग बिहेवियर। हम लोग रिड्यूसिंग बिहेवियर के बारे में बताते हैं, है ना, रिड्यूसिंग बिहेवियर के बारे में हम लोग बताते हैं। तो स्टैंडर्ड एक्चुअली होता क्या है कि जैसे कोई भी मेटल है, मेटल है आपके पास में, मेटल आयन है, गैसेस फेज में है, ये इलेक्ट्रॉन लेता है, एक्वस में लेता है गैसियस, कोई भी मेटल है अगर, तो जैसे कोई भी आपका मेटल है एक्वस फेज में, ये इलेक्ट्रॉन लेता है एंड देन ये कन्वर्ट होता है आपका मेटल सॉलिड में। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रिडक्शन। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? रिडक्शन। अब हर एक मेटल के पास टेंडेंसी होती है स्टूडेंट्स कि वो क्या कर सकता है, उसके कोई, अब दो मेटल को अगर मैं कंपेयर करूँ तो किसी के पास ज़्यादा अच्छी टेंडेंसी होगी कि इलेक्ट्रॉन को ले और किसी के पास बहुत कम टेंडेंसी होगी कि इलेक्ट्रॉन को ले पाएगा। तो बेसिकली कौन अच्छा इजीली इलेक्ट्रॉन ले पा रहा है, इसको नापने के लिए हमारे पास एक पैरामीटर होता है, इसको बोलते हैं हम लोग रिडक्शन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं हम लोग? रिडक्शन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है। तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा तो वो इजीली इलेक्ट्रॉन को ले पाएगा, सीधी सी बात है। जिसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्या कर पाएगा, इजीली इलेक्ट्रॉन को ले पाएगा। एंड वाइस वर्सा ऑल्सो। तो अगर मान लो ये मेटल आपका है गैसेस फेज में और इलेक्ट्रॉन लूज करता है, मेटल आयन में कन्वर्ट होता है, तो यहाँ पे आपके पास में कौन सा फिनोमिनन हुआ, यहाँ पे हुआ आपका oxidation, this is your oxidation, ये आपका ऑक्सीडेशन हुआ। तो अब मैं ये बोल सकता हूँ कि कोई भी मेटल एक अच्छा ऑक्सीड, अ, मतलब, अ, कौन अच्छा, अगर मैं दो मेटल्स की बात कर रहा हूँ तो उनमें अगर हम लोग को कंपेयर करना है कि कौन अच्छा ऑक्सीडेशन कॉज कर रहा है, यानी कौन इजीली इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, तो उसके लिए हम लोग बात करेंगे उसके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल से।
उसके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल से। तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल अच्छा होगा वो इजीली इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, लूज कर पाएगा। जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जितना अच्छा उतना अच्छा इलेक्ट्रॉन इजीली लूज कर पाएगा। तो ये रिडक्शन पोटेंशियल और ये जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बातें हैं ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करती हैं, ये कुछ कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती हैं, जिस तरीके से अभी देखेंगे क्या क्या किस किस चीज़ों पे डिपेंड करती है। तो अभी के लिए याद रखो कि जो जैसे कि इस ग्रुप में, ठीक है, जितने भी ऑल अल्कली मेटल्स हैं आपके, ऑल अल्कली मेटल्स हैं, तो ये अगले साल आप लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ेंगे तो वहाँ पे बहुत अच्छे से समझेंगे। और high positive value of standard oxidation potential, standard आपका स्टैंडर्ड स्टेट में निकाला जाता है स्टैंडर्ड कंडीशंस को लेकर, इसीलिए हम लोग स्टैंडर्ड टर्म लगा देते हैं। तो standard all have high standard oxidation potential, और या, या अच्छे ऑक्सीडेशन, इनका हाई ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है तो इसका मतलब क्या है, इजीली इलेक्ट्रॉन दे पाएंगे, और अगर ये इजीली इलेक्ट्रॉन ले पाएंगे, दे पाएंगे तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब these all are very good reducing agent, these are very good reducing agent. Reducing agent कौन से होते हैं, जो खुद ऑक्सीडाइज होते हैं और दूसरे को क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। तो अगर ये इजीली इलेक्ट्रॉन दे पा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, ये बहुत अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। All alkali metals have high positive value of standard oxidation potential, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब इजीली इलेक्ट्रॉन दे पा रहे हैं, एंड इसका मतलब क्या है, वो बहुत अच्छे गुड रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे लिथियम आयन है, <clears throat> लिथियम आयन एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है और कन्वर्ट हो रहा है आपका लिथियम सॉलिड में, तो इसका जो रिडक्शन पोटेंशियल है it is minus three point zero five volt, लेकिन इसका जो इलेक्ट्रोड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होगा it will be three point zero five volt, it will be three point zero five volt, just opposite होता है। इस चीज़ को ध्यान रखना, ये दोनों क्या होते हैं आपके अपोजिट होते हैं। तो जो जितना अच्छा एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो अगर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज की हम बात करते हैं तो जो अल्कली मेटल्स होते हैं ये सबसे ऊपर होते हैं in terms of oxidation potential, ठीक है, या ये बोल दो in terms of reducing agent, तो ये सबसे ऊपर होते हैं, मतलब इनके पास सबसे ज्यादा टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन को लूज कराने की, ठीक है, ये चीज, ये चीज याद रखना, ठीक है, सबसे ज्यादा अच्छी टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन को लूज करने की, ये जो हमने दिखाया है। अब ऐसा क्यों होता है, ऐसा होता क्यों है कि ये इतने अच्छे, मतलब <clears throat> इतने अच्छे, आ, मतलब, एक तरीके से बोलो कि इतने अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट क्यों है, ये क्वेश्चन आपका जनरेट होता है। तो आपको मैं एक चीज समझाता हूँ, देखो जनरली होता क्या है कि अगर हम लोग एक्वस फेज में पूरी सारी स्टडी हम लोग एक्वस फेज में कर रहे हैं, ठीक है, तो एक्वस फेज की बात ऐसा है कि अगर हमारे पास में सबसे पहले क्या है, लिथियम है, लिथियम सॉलिड है, लिथियम सॉलिड आपका कन्वर्ट होगा किसमें, पहले लिथियम गैस में। तो ये जो है आपकी आयनाइजेशन, ये होती है आपकी sublimation enthalpy, this is your sublimation enthalpy, है ना, एक तरीके से कैसी एंथैल्पी आपकी, this is your sublimation enthalpy ऐसी, और ये एंडोथर्मिक है, है ना। अगर लिथियम गैसेस आपका कन्वर्ट होता है लिथियम आयन में, क्योंकि गैसेस फेज में ही इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, लूज होते हैं, क्योंकि गैस पार्टिकल ही आपके क्या हो सकते हैं, आयनाइज हो सकते हैं। तो अगर ये लिथियम उसमें गैस आयन में कन्वर्ट होता है लिथियम आयन में कन्वर्ट होता है एक इलेक्ट्रॉन लूज करके, so this is known as ionization enthalpy. इसको बोलते हैं हम लोग आयनाइजेशन एंथैल्पी। एंड जनरली आपका हो क्या रहा है, हो क्या रहा है आपके पास में, लिथियम आयन जो है आपका फर्दर एक्वस फेज में जा रहा है, इसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रेशन एंथैल्पी। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रेशन एंथैल्पी, एक तरीके से, ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रेशन एंथैल्पी। तो जनरली लिथियम का साइज क्या होता है, लिथियम का साइज होता है सबसे छोटा। लिथियम का साइज क्या है, स्मॉलेस्ट साइज है। पूरी सीरीज में अगर हम लोग देखें तो इसका साइज कैसा है आपका, स्मॉलेस्ट साइज है। अगर इस ग्रुप में देखें, अगर स्मॉलेस्ट साइज है, तो अगर स्मॉलेस्ट साइज है तो <clears throat> इसका मतलब ये है कि इसके पास ज़्यादा टेंडेंसी है, मतलब हाइड्रेट होने की, है ना। स्मॉल साइज होगा, स्मॉल साइज होगा तो मैक्सिमम हाइड्रेशन होगा, मैक्सिमम हाइड्रेशन होगा इसका, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर लिथियम को सराउंड, लिथियम आयन यहाँ पे बीच में है, लिथियम आयन अगर बीच में है तो इसको सराउंड करने के लिए बहुत सारे मॉलिक्यूल्स वाटर के अवेलेबल होंगे इस तरीके से, इस तरीके से वाटर मॉलिक्यूल क्या करेंगे, इसको सराउंड करेंगे यहाँ पे इस तरीके से। मैक्सिमम हाइड्रेशन होने की वजह से ये मैक्सिमम स्टेबलाइज कर रहा है, मैक्सिमम स्टेबलाइज कर रहा है। मैं कब बात कर रहा हूँ बेटा, ये मैं बात कर रहा हूँ एक्वस फेज में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, एक्वस फेज में बात कर रहा हूँ। इसीलिए क्या होता है कि इसके पास सबसे ज़्यादा टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन को लूज करके स्टेबलाइज होने की, और इसीलिए इसका, इसका जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है it is highest, one of the high in the electrochemical series, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना आप, आप लोग कि अगर हम लोग स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात करें तो लिथियम इज द क्वेश्चन बनता है, lithium is the most powerful, powerful reducing agent, ठीक है। और रीजन क्या है, क्योंकि लिथियम एक इलेक्ट्रॉन इजीली लूज करके एक्वस फेज में जाके क्या कर रहा है, स्टेबलाइज कर रहा है। तो जो ऑर्डर रहता है it is lithium, then potassium, then barium, then आपका स्ट्रॉन्शियम, देन आपका कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, देन आपका कैल्शियम, देन आपका सोडियम, देन आपका मैग्नीशियम, एंड देन क्या आपके पास में beryllium, it is the least one, okay. तो ये याद रखना। <clears throat> तो लिथियम का साइज अब ए, एक, ए, मतलब अगर हम लोग बात करें अल्कली मेटल में एक्सेप्शन है यहाँ पे ना, सिर्फ किसमें ज़्यादा एक्सेप्शन देखने के लिए मिलेगा आपको, you will, it will be seen in alkali metal. तो एक्सेप्शन जो केस है आपका, एक्सेप्शन किसमें मिलेगा आपका, अल्कली मेटल्स में। लेकिन अगर हम बात करें सोडियम, ये आपके बेरिलियम से ज़्यादा मैग्नीशियम, फिर कैल्शियम और स्ट्रॉन्शियम का है ना, तो इसके, इसमें अगर हम लोग बात करें तो एज सच कोई आपको एक्सेप्शन नहीं मिलेगा, अल्कलाइन अर्थ मेटल में आपको एक्सेप्शन नहीं मिलेगा, वो सीरीज है उसी बेसिस पर आपका चल रहा है। तो लिथियम के केस में तो ये है आपके पास में, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो ये है। अब अगर हम लोग गैसेस फेज में सिर्फ, अगर क्वेश्चन इस तरीके से बनता है कि गैसेस फेज में, ठीक है, गैसियस फेज में अगर हम बात करेंगे तो गैसियस फेज में क्या होता है कि गैसियस फेज में सिंपली कोई हाइड्रेशन और उसका वो है ही नहीं, कॉन्सेप्ट है ही नहीं। तो लिथियम के अगर हम लोग सीजियम की बात करें तो सीजियम क्या आपका, caesium is the most powerful reducing agent, क्योंकि उसका साइज बड़ा है, वो इजीली इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, लूज कर देगा, पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट। लेकिन कब की बात चल रही है, जब आपके पास में गैसियस फेज होगा। तो याद रखना एक्वस फेज में आपके पास में लिथियम सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होता है, क्योंकि इसका साइज छोटा है, साइज छोटा होने की वजह से इसका हाइड्रेशन मैक्सिमम होगा, और अगर हाइड्रेशन मैक्सिमम होगा तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि इजीली इलेक्ट्रॉन को लूज कर सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना। तो कई बार हाइड्रेशन पर बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाता है। तो हाइड्रेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी आयंस को जब क्या करते हैं, मैं समझा देता हूँ हाइड्रेशन का मतलब क्या है। हाइड्रेशन का मतलब क्या है, हाइड्रेशन का मतलब ये होता है कि किसी भी पर्टिकुलर आयन को, कैटायन को क्या करते हैं या एनायन को वाटर मॉलिक्यूल सराउंड करते हैं इस तरीके से, क्योंकि पोलर होते हैं ना, तो जितना छोटा साइज होगा, तो हाइड्रेशन रेडियाई भी बोलते हैं इसको हम लोग, है ना। तो जितना स्मॉल साइज होगा, स्मॉल साइज जितना ज़्यादा होगा, जितना स्मॉल साइज होगा उतना क्या होगा, maximum hydration radii, maximum hydration radii होगा, मैक्सिमम हाइड्रेशन रेडियाई होगा, ठीक है, मैक्सिमम हाइड्रेशन रेडियाई होगा। इस चीज़ को ध्यान में रखना आप। एंड अगर मैक्सिमम हाइड्रेशन रेडियाई है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि उसकी मोबिलिटी, तो एक क्वेश्चन बन जाता है आयनिक मोबिलिटी, आयनिक मोबिलिटी भी क्या होगी उसकी, कम होगी। तो आयनिक मोबिलिटी क्या होगी, हाइड्रेशन ज़्यादा होगा तो आयनिक मोबिलिटी भी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो जैसे हमारे पास में लिथियम आयन है, एक्वस फेज में बात करूँ बेटा, एक्वस फेज में लिथियम है, सोडियम आयन है, पोटेशियम आयन है, रूबिडियम आयन है, और आयनिक मोबिलिटी कम होगी तो एक पॉइंट और जोड़ लेना, यहाँ से कंडक्टेंस भी कम होगा, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, कंडक्टेंस भी कम होगा। तो रूबिडियम आयन है और सीजियम आयन है, तो सबसे आयनिक रेडियाई, सब हाइड्रेशन रेडियाई किसका ज़्यादा होगा, इसका होगा, क्योंकि इसका साइज क्या है आपका सबसे बड़ा है। यहाँ जाने पर क्या बढ़ेगा आपका, हाइड्रेशन रेडियाई, हाइड्रेशन रेडियाई। लेकिन एक चीज़ को ध्यान रखना, वो क्या ध्यान रखोगे आप लोग कि हाइड्रेशन रेडियाई तो बढ़ेगा लेकिन मोबिलिटी क्या करेगी आपकी, डिक्रीज करेगी। तो यहाँ पे क्या करेगी आपकी मोबिलिटी डिक्रीज करेगी, मोबिलिटी डिक्रीजेस, ठीक है, मोबिलिटी डिक्रीज करेगी आपकी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका हाइड्रेशन को लेकर के। तो ये कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज थी, आई होप आप लोगों ने सीखी होंगी इसके अंदर में। Now moving further we are going to discuss the chemical properties. So next heading आप लोग डाल दीजिए, that is the chemical properties. And हम लोग जितनी भी इंपॉर्टेंट रिलेटेड केमिकल प्रॉपर्टीज हैं इसकी वो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> सबसे पहले यहाँ पे हेडिंग डाल दीजिए आप लोग केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज।
Okay, so chemical properties की अगर हम लोग बात करें तो केमिकल प्रॉपर्टीज में पहला जो आ जाता है आपका दैट इज रिएक्टिविटी। सबसे पहला जो इसके अंदर में आता है that is your reactivity, that is your reactivity. ठीक है, तो जनरली जो आपके पास में reactivity it is inversely proportional to, reactivity is inversely proportional to ionization enthalpy, is inversely proportional to ionization enthalpy. यानी जितनी ज़्यादा आयनाइजेशन एंथैल्पी होगी उतनी कम क्या होगी आपके पास में रिएक्टिविटी होगी। तो अब ये फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स है जो, तो ये वैसे ही बहुत रिएक्टिव होते हैं क्योंकि जनरली क्या आपके पास में ये पीरियोडिक टेबल की स्टार्टिंग है, यानी अगर हम लोग पीरियोडिक टेबल देखें तो मैंने आपको बताया था यहाँ से यहाँ जाने पर क्या होता है, आयनाइजेशन एंथैल्पी आपकी बढ़ती है, साइज छोटा होता रहता है ना, तो इनकी इनकी आयनाइजेशन एंथैल्पी सबसे कम है, ये मतलब अगर हम लोग ग्रुप में बात करें तो <clears throat> ये एक्चुअली क्या होती है, इनकी रिएक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा होती है और इसी वजह से क्या होता है, वेरी रिएक्टिव लिख सकते हैं आप लोग, वेरी रिएक्टिव। और ये जनरली ऑक्साइड वगैरह बना के रख, बैठे रहते हैं ना, अगर एनवायरनमेंट में भी बात करें तो do not found in, do not found in, do not found in free state, do not found in free state in nature. इसी वजह से क्या होता है कि ये फ्री स्टेट में नहीं मिल पाते हैं नेचर में, इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखना। नाउ नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, अल्कली मेटल आपके ज़्यादा रिएक्टिव होंगे इन कंपेयर टू किसके, अल्कलाइन अर्थ मेटल के। जैसा कि आपको पता है कि ये ग्रुप वन के एलिमेंट है, फर्स्ट ग्रुप है आपका, and this one is your second group. तो सेकंड ग्रुप के एलिमेंट की आयनाइजेशन एंथैल्पी बढ़ जाती है। अगर आपकी आयनाइजेशन एंथैल्पी बढ़ जाती है तो इसका मतलब क्या है कि आपकी रिएक्टिविटी भी कम हो जाती है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। और <clears throat> अल्कली मेटल में अगर हम नीचे की तरफ जा रहे हैं, अगर अल्कली मेटल की बात करें, लिथियम से ज़्यादा किसकी होगी, सोडियम की, सोडियम से ज़्यादा किसकी होगी, पोटेशियम की, पोटेशियम से ज़्यादा किसकी होगी, रूबिडियम की, और सबसे ज़्यादा किसकी होगी, सीजियम की। उसी तरीके से अल्कलाइन अर्थ मेटल में अगर हम लोग बात करते हैं तो बेरिलियम से ज़्यादा कौन होगा रिएक्टिव, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम से ज़्यादा कौन सा होगा आपका, कैल्शियम, कैल्शियम से ज़्यादा स्ट्रॉन्शियम, एंड देन आपका बेरियम। ये आपका रिएक्टिविटी का ऑर्डर रहने वाला है किसमें, in group one and group two element में। ठीक है, यही चीज़ है। अब इनके रिएक्टिविटी को ही जोड़ते हुए अगर हम लोग देखें तो आपने, आपने पढ़ा होगा कि अगर हम लोग एयर में रख, मतलब एयर में रखते हैं इसको, इसमें रखते हैं विद एयर, अगर हम लोग इनकी रिएक्टिविटी को डिस्कस करें किसके कंपैरिजन में, एयर के कंपैरिजन में लोग डिस्कस करें, तो होता क्या है कि जो अल्कली मेटल्स होते हैं, तो alkali metal loss their, loss their shiny appearance. Metal है, मेटल में या जो शाइनी अपीयरेंस है या जो उनकी लस्टरनेस है वो क्या हो जाती है, मेटेलिक लस्टर जो है, मेटेलिक लस्टर भी बोल सकते हो आप लोग, ये खत्म हो जाता है, है ना, एंड गेट टार्निश्ड, डल सा कलर इनमें जनरेट हो जाएगा, पर टार्निश हो जाएगा। और ये टार्निश होता क्यों है, ये टार्निश होता क्यों है, due to the formation of oxide layer. किसकी वजह से होता है, due to the formation of oxide layer, due to the Formation of oxide layer, oxide layer के बन जाने की वजह से ऐसा होता है, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। तो इसी चीज से बचाने के लिए, इसी चीज से बचाने के लिए इनको क्या किया जाता है, इनको रखा जाता है केरोसिन के अंदर में। तो क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से कई बारी कि किसमें किसको रखा जाता है, तो इंपॉर्टेंटली याद रख, रख, रखना कि जनरली इनको किसमें लगा, रखा जाता है, kept in kerosene, kept in kerosene, kerosene में रखा जाता है इसको, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। और जैसे कि <clears throat> लिथियम के केस में लिथियम को पैराफिन में रखा जाता है, लिथियम को रखा जाता है पैराफिन में, ठीक है, ये याद रखना आप लोग। तो रीजन भी क्या है आपका कि डेंसिटी के बेसिस पे, क्योंकि डेंसिटी आपकी कम होती है और पैराफिन की डेंसिटी और भी कम होती है केरोसिन से, तो डेंसिटी की वजह से इस तरीके से इसको अलग रखा जाता है। बाकी के जितने भी आपके सोडियम हो गए, पोटेशियम हो गए, मोस्ट ऑफ द मेटल्स हैं, सीजियम हो गए, इनको केरोसिन में ही रखा जाता है। Okay, so this is the property of कि मतलब <clears throat> ये आपकी प्रॉपर्टीज हैं, मतलब एयर के साथ किस तरीके से वो है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है किसको लेकर के, बेरिलियम और, अ, बेरिलियम को मतलब लेकर के, ठीक है। तो याद रखना एक्सेप्शनल कौन सा है यहाँ पे, एक्सेप्ट बेरिलियम, बेरिलियम को छोड़ के all get tarnished, all get tarnished, बाकी सारे कैसे हो जाते हैं आपके, उनका कलर आपका, अ, टार्निश्ड हो जाएगा, मतलब, अ, लस्टरनेस जो है वो खत्म हो जाएगी। और बेरिलियम का भी क्यों है आपका, ऑब्वियसली बात है बेरिलियम का आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या है, बहुत ज़्यादा है ना, तो आयनाइजेशन एंथैल्पी क्या है, बहुत ज़्यादा है इनका बेरिलियम का, तो इसी चीज़ की वजह से होता है ऐसा। ओके, नाउ नेक्स्ट जो आपके पास में that is with moist. So अगला जो कैरेक्टरिस्टिक है that is with moist air. तो मॉइस्ट एयर है क्या आपका बेसिकली, जिसमें वाटर प्रेजेंट होता है ना। तो अगली जो प्रॉपर्टी की रिएक्टिविटी को डिस्कस करेंगे किसमें, reactivity will discuss in moist air, ठीक है, मॉइस्ट एयर में हम लोग देखेंगे। तो अगर हम लोग मॉइस्ट एयर की बात करते हैं तो मॉइस्ट एयर में जनरली आपके पास में प्रेजेंट होता है, अ, वाटर है ना, मॉइस्ट मतलब क्या, वाटर प्रेजेंट है। तो जनरली क्या फॉर्म करेंगे, जनरली फॉर्म करेंगे फॉर्म कार्बोनेट्स। जनरली क्या फॉर्म करेंगे आपके, फॉर्म कार्बोनेट्स, ये आपका कार्बोनेट्स फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर हम लोग बात करते हैं सोडियम की, तो सोडियम O2 के साथ रिएक्ट करेगा अगर, तो ये फॉर्म करेगा आपका sodium oxide two N A two O. और, अम, ऑक्साइड्स को वाटर के साथ रिएक्ट कराते हैं तो क्या बनता है, हाइड्रोक्साइड। ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट आगे भी आएगी आपके पास में, हाइड्रोक्साइड बनाएगा, ठीक है। और जनरली आपके पास में क्या होता है कि अब एयर, एयर में आपके पास में CO2 भी प्रेजेंट है, तो ये जो हाइड्रोक्साइड्स बने हैं, ये हाइड्रोक्साइड आपके जो बने हैं, ये आपके CO2 के साथ रिएक्ट होकर क्या बना सकते हैं आपका, N A two C O three. Okay, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना। तो यही जो है एयर का पार्ट है, तो वहां से आपका ये जनरेट होता है, ठीक है। तो <clears throat> इसमें भी एक एक्सेप्शन याद रखना, वही क्या, एक्सेप्ट बेरिलियम। बेरिलियम को आप लोग जनरली एक्सेप्शन मान के चलिए, जैसे कि हमने कहाँ कहाँ पढ़ा उसको, फ्लेम टेस्ट नहीं देगा बेरिलियम मैग्नीशियम। फिर हमने यहाँ पे पढ़ा आपका कि एयर के साथ रिएक्टिविटी होती नहीं है, फिर हमने पढ़ा कि सारे कार्बोनेट बना रहे मॉइस्ट एयर में, लेकिन ये नहीं बनाएँगे, ठीक है। तो मॉइस्ट एयर में मेजरली रिएक्टिविटी आप देखोगे किसकी, सी ओ टू की। मैं मॉइस्ट एयर में ऐसा क्यों बता रहा हूँ सी ओ टू की, क्योंकि एक चीज़ और है आपके पास में, अगर हम लोग लेकर चलते हैं यहीं पे मैं आपको समझाता हूँ ड्राई एयर के बारे में। ड्राई एयर का भी मैं अगर आपको बताता हूँ तो जनरली ड्राई एयर जो होता है it is generally what, it is mixture of N two and O two, ठीक है। Dry it is mixture of N two and O two, mixture of N two, क्योंकि मेजर कंपोनेंट जो है वो आपके पास क्या प्रेजेंट है वहाँ पे, एयर के अंदर में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसमें भी दो बातें हैं आपको याद रखने के लिए, ऐसे <clears throat> इसका एक रीजन आपके आएगा आपका जब मैं रिएक्टिविटी को डिस्कस करूंगा ऑक्सीजन और उसको लेकर के, कि जो आपके पास में अल्कली मेटल्स होते हैं, ठीक है, अल्कली मेटल्स, अल्कली मेटल्स में सिर्फ लिथियम, ठीक है, अल्कली मेटल्स की बात कर रहा हूँ मैं, अल्कली मेटल्स में ओनली लिथियम, याद रखना ओनली लिथियम, साइज छोटा होता है लिथियम का, तो एनोमलस बिहेवियर भी है। ओनली लिथियम क्या फॉर्म, फॉर्म करता है, form its, forms its nitrides, सिर्फ लिथियम क्या करेगा आपका, नाइट्राइट्स बनाएगा, नाइट्राइट्स एंड ऑक्साइड्स, क्या बनाएगा आपका, नाइट्राइट्स और ऑक्साइड्स बनाएगा, ठीक है। और जो बाकी के हैं रिमेनिंग अदर, इस ग्रुप में remaining only form oxides, only form oxides, nitrites nitrogen के साथ रिएक्ट नहीं करते, ओनली फॉर्म ऑक्साइड्स। रीजन मैं आपको बताता हूँ, रीजन ऐसा होता है कि लिथियम का साइज छोटा है और नाइट्रोजन भी ट्रिपल बॉन्ड है, तो लिथियम का साइज छोटा होने की वजह से और नाइट्रोजन का साइज भी क्या है, छोटा है, तो स्मॉल स्मॉल के साथ इंटरेक्ट करता है और बिग बिग के साथ इंटरेक्ट करता है। ये तीनों बॉन्ड तोड़ने में यहाँ पे एलिजिबल है। हाई एनर्जी होती है, अप्रोक्सीमेटली 342 किलो जीरो जूल पर मोल की एनर्जी है इसको तोड़ने के लिए। तो इन दोनों का साइज छोटा है, कंपेरेबल है, इसलिए आपस में इंटरेक्ट कर पाते हैं, इसीलिए लिथियम में तीनों बॉन्ड को आपका तोड़ सकता है। अल्कलाइन अर्थ मेटल्स में ऐसा नहीं है। अल्कलाइन अर्थ मेटल में जितने भी आपके पास में वो है सारे एलिमेंट क्या फॉर्म करेंगे, नाइट्राइट्स, और all elements can give nitrites and oxides. अब ऑक्सीजन के केस में तो डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड आपका टूट ही जाता है। अभी देखेंगे हम लोग ऑक्सीजन में भी किस तरीके से ये है, ठीक है। तो, अ, all elements can give, can give nitrites and oxides, nitrites and oxides. Okay, so this is the important point. Now moving further ahead, we will discuss reactivity with oxygen. So it is one of the important property here we are going to discuss, that is reactivity with oxygen, with O2. It is one of the important property. Okay, so अगर हम लोग बात करें अल्कली मेटल्स की, आप लोग ध्यान से सुनना यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल भी आप लोग इधर उधर मत जाना, इसको समझना ध्यान से। अगर आप लोग थो-, थोड़ा सा भी ध्यान इधर उधर गया तो ये वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑक्साइड्स को लेकर के क्वेश्चन बनते हैं, बहुत जगह पे क्वेश्चन बनते हैं और शुरुआत हो गई है यहीं से। तो जनरली जो अल्कली मेटल्स है, तो अल्कली मेटल्स के पास तीन तरीके से वो है पॉसिबिलिटीज है कि क्या कर सकता है। देखो ऑक्सीजन को तोड़ सकते हैं इस तरीके से, अगर इसने ऑक्सीजन को तोड़ा इस तरीके से तो ये क्या बन गया, ओ टू माइनस बन गया, माइनस टू माइनस टू इधर गया तो ओ टू माइनस बन गया। This is known as oxide. ये क्या होता है आपका, ऑक्साइड होता है। उसी तरीके से अगर एक बॉन्ड को तोड़ा इन्होंने, एक बॉन्ड को तोड़ा तो एक बॉन्ड को तोड़ने पर क्या बन जाएगा, ये ऐसा बन जाएगा माइनस वन माइनस वन यानी ओ टू टू माइनस। तो ओ टू टू माइनस क्या कहलाया जाता है आपका, परऑक्साइड। इसको बोलते हैं हम लोग परऑक्साइड, ठीक है। और अगर मान लो इन्होंने आधा बॉन्ड तोड़ा, आधा बॉन्ड तोड़ा यहाँ से, ये आधा दिखाते हैं इस तरीके से, तो एक तोड़ देते हैं ना ऐसे। और अगर इन्होंने आधा तोड़ा तो क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे ये हुआ कि इस वाले ऑक्सीजन पे माइनस हाफ आया और इस पर माइनस हाफ आया तो क्या बन गया, ये ओ टू माइनस बन गया। इसको बोलते हैं हम सुपर ऑक्साइड। ये बन गया आपका सुपर ऑक्साइड। एक जगह तो ऑक्साइड बन रहा है, फिर परऑक्साइड बन रहा है और देन क्या फॉर्म कर रहा है आपका सुपर ऑक्साइड। तो अब मैं ये बोलना चाहता हूँ कि इनके पास टेंडेंसी होती है कि ये तीन तरीके के मेटल ऑक्साइड्स को फॉर्म कर सकें। यानी ये क्या बना सकते हैं, एम टू ओ भी बना सकते हैं, या क्या बना सकते हैं आपका एम टू ओ टू भी बना सकते हैं, और क्या बना सकते हैं आपका एम ओ टू भी बना सकते हैं। यानी ये क्या फॉर्म कर सकते हैं, ऑक्साइड भी बना सकते हैं, साथ ही साथ आपका परऑक्साइड भी बना सकते हैं और सुपर ऑक्साइड्स भी बना सकते हैं। अब फिर वही बात आ जाती है, देखो ऑक्सीजन का साइज कैसा है, ऑक्सीजन का साइज है आपका छोटा, ऑक्सीजन का साइज कैसा है, ऑक्सीजन का साइज है छोटा। तो अगर ऑक्सीजन का साइज छोटा है तो यहाँ पे ध्यान रखना इस, इस ग्रुप के अंदर में लिथियम का साइज कैसा होता है, छोटा होता है। तो स्मॉल एटम स्मॉल एटम के साथ ही इंटरेक्ट करता है। तो लिथियम के पास टेंडेंसी होती है कि ऑक्सीजन के दोनों, मतलब दोनों बॉन्ड को तोड़ के क्या, क्या कर सके, ये आपका ऑक्साइड बना सके। सिर्फ लिथियम के पास ये टेंडेंसी है। अदर मेंबर्स की अगर मैं बात करूँ तो अदर मेंबर में हमारे पास में सोडियम जो होता है उसके पास टेंडेंसी होती है कि परऑक्साइड बना सके, ठीक है। सोडियम के पास टेंडेंसी आपके पास में, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे वो जो बात मैंने बोली आपको स्मॉल साइज वाली, याद रखना आप लोग कि जो लिथियम है, लिथियम के पास आपके स्मॉल साइज का कैटायन, स्मॉल कैटायन है, तो स्मॉल कैटायन है। और ओ टू माइनस भी कैसा है आपका, O two minus is also a small anion. तो स्मॉल स्मॉल के साथ इंटरेक्ट कर सकता है, लार्ज लार्ज के साथ इंटरेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए ऐसा होता है। और अगर हम लोग बात करते हैं उसकी सोडियम की बात करते हैं, तो सोडियम के केस में जब हम लोग रिएक्ट करवाते हैं हाफ ओ टू के टर्म में, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ये जनरली आपका कन्वर्ट होता है, पहले तो आपका सोडियम ऑक्साइड बनाता है और फर्दर ये सोडियम ऑक्साइड स्टेबल नहीं है, ये फर्दर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बना देगा, it will form it will form your peroxide, ठीक है, एन ए टू ओ टू। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे कि जो आपके पास में लिथियम है, लिथियम का साइज कैसा होता है, जो सोडियम है, सोडियम का साइज कैसा होता है, सोडियम का साइज आपका थोड़ा लार्ज होता है लिथियम के कंपैरिजन, तो ये परऑक्साइड आपका फॉर्म करता है। लेकिन अदर हम लोग बात करें, अदर की बात करें अगर हम लोग, तो अदर सिंपली क्या करेंगे आपका, अदर के पास टेंडेंसी होती है कि वो सुपर ऑक्साइड बना सके, ठीक है। तो वही है आपके पास में, पहले टू के हाफ ओ टू के साथ रिएक्ट करा और इसने क्या बनाया, इसने बनाया आपका ऑक्साइड के टू ओ, देन ये के टू ओ अगेन आपका रिएक्ट करा हाफ ओ टू के साथ में, और इसने क्या बनाया, इसने बनाया आपका सब, अ, परऑक्साइड के टू ओ टू, ठीक है। एंड देन फर्दर आपका क्या हुआ कि जो ये के टू ओ टू था ये अनस्टेबल था और इसने फिर फर्दर आपका ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा तो क्या बनाया इसने, इसने बनाया आपका के ओ टू सुपर ऑक्साइड, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखना कि किस तरीके से आपका ये कन्वर्ट होता है किसमें, हम्म, के ओ टू की फॉर्म में, ओके। तो super oxide, apart from that इसके साथ में जो बनाने वाले हैं that is your rubidium and caesium also. तो ऐसा नहीं आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो कि पोटेशियम आपका रिएक्ट करता है के साथ में ओ टू के साथ में और फॉर्म कर सकता है आपका के ओ टू सुपर ऑक्साइड। तो अगर हम लोग बैलेंस करना चाहें रिएक्शन को तो it is a balance reaction, balance chemical reaction O two के टर्म में, ओके। तो this is your important, one of the important reaction जो हम लोग ने देखी। तो याद रखना है यहाँ पे कि तीन तरीके से आपके ऑक्साइड बन सकते हैं, अ, super oxide, peroxide and, uh, peroxide and oxide, है ना, oxide, peroxide and super oxide. Lithium का साइज छोटा तो ऑक्साइड बनाएगा, देन आपका सोडियम आपका परऑक्साइड बनाएगा, एंड देन आपका सुपर ऑक्साइड बनाएगा। अब ऐसा नहीं कि लैब में नहीं बनते, बनाए जा सकते हैं, लेकिन आप ऑक्सीजन की सप्लाई आपको क्या करनी पड़ेगी, बढ़ानी पड़ेगी। कई बार इसके उससे क्वेश्चन भी आ जाता है पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक को लेकर के, है ना, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि इसके क्वेश्चंस भी आपके बनते हैं, इसको ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो जैसे मैं लिखवा देता हूँ आप लोगों को, तो जैसे कि आपके पास में जो परऑक्साइड होता है इसका बॉन्ड ऑर्डर वन होगा, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, अब एक ही बॉन्ड है यहाँ पे, बॉन्ड ऑर्डर वन है, और अगर बॉन्ड ऑर्डर वन है तो बेसिकली कैसा होता है, डायमैग्नेटिक होता है। ये कैसा आपके पास में डायमैग्नेटिक की टर्म में है, एक बॉन्ड ऑर्डर है, है ना। उसी तरीके से आपके पास में अगर हम लोग बात करते हैं सुपर ऑक्साइड की, तो सुपर ऑक्साइड का बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका वन पॉइंट फाइव है, और अगर ये वन पॉइंट फाइव है तो ये कैसा होता है, आधा वो है पैरामैग्नेटिक, कैसे होता है आपके पैरामैग्नेटिक, और कलर्ड भी शो करते हैं, पैरामैग्नेटिक एंड कलर भी शो करते हैं आपका, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। तो potassium rubidium caesium K R C याद रखना, के आर सी, ठीक है, के आर सी याद रखना, ये सारे के सारे क्या फॉर्म करेंगे, ये आपका सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं। एनसीईआरटी में मेंशन है स्टूडेंट्स, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक कैरेक्टर पूछता है तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर हम लोग परऑक्साइड की बात करें तो एक तो सोडियम बनाता है, बाकी मैं आपको याद करा देता हूँ।
के आर सी आपका क्या हो गया, सुपर ऑक्साइड हो गया। तो और परऑक्साइड की अगर मैं बात करूं तो परऑक्साइड में आपके पास में एक तो सोडियम ने बनाया परऑक्साइड, साथ में आपका हाइड्रोजन एच टू ओ टू भी बनता है, और आपका आपका रुबिडियम से भी बनता है, सॉरी बेरियम से भी बनता है, और स्ट्रॉन्शियम से भी बनता है, ठीक है, एन एच बी एस, ठीक है, N A H, N H B S, ठीक है, एन एच बी एस याद रखना। ये आपकी, इसमें क्या करेंगे, ये आपके परऑक्साइड्स बनाते हैं, ये आपका परऑक्साइड्स बनाते हैं। तो कंपैरेटिवली जो स्टडी है आपके पास में वो उसकी है, क्या बोलते हैं, मतलब साइज के बेसिस पर है कि कौन कितना ज़्यादा स्टेबल आपका फॉर्म करता है। तो स्टेबिलिटी ऑर्डर की अगर हम लोग बात करते हैं तो ऑक्साइड्स आपके सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, देन आपका एक बॉन्ड बनने वाले परऑक्साइड, और देन आपका आधा बॉन्ड सॉरी आधा आधा बॉन्ड वाले सुपर ऑक्साइड, इस तरीके से दो बॉन्ड तोड़ने, ये आपके स्टेबिलिटी का ऑर्डर है, ठीक है, याद रखना। नाउ अगर हम लोग बात करें तो इनके अंदर में सब सबके सब all are basic in nature, basic in nature, ये सारे के सारे कैसे होंगे आपके, बेसिक नेचर के होंगे, इस चीज को ध्यान रखना, all are basic in nature, ठीक है। <clears throat> ये तो ये अल्कली मेटल्स के बारे में था। Now if we discuss about alkaline earth metals, AEM के बारे में अगर हम लोग बात करें तो अल्कली अल्कलाइन अर्थ मेटल का साइज थोड़ा छोटा हो जाता है। तो जब साइज छोटा हो जाता है तो उनके पास पॉसिबिलिटी होती है कि दोनों बॉन्ड को क्या कर सकें, तोड़ सकें। तो <clears throat> ये आपके पास में all alkaline metal have tendency to form tendency to form oxide. इनके पास टेंडेंसी होती है कि क्या कर सकते हैं, आपका ऑक्साइड्स फॉर्म कर सकते हैं। तो जैसे आपके पास में टू एम को अगर मैं ओ टू के साथ रिएक्ट कराता हूँ तो ये क्या फॉर्म कर सकता है आपका, it can form two M oxides आपके बना सकते हैं, सिंपल है। कई बार मैंने आपको बताया कि स्ट्रॉन्शियम और बेरियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम आपका बनाते हैं, लेकिन जनरली कुछ सर्टेन कंडीशन में, तो at low temperature, at low temperature, at low temperature strontium and barium can form can form peroxides, ये आपके परऑक्साइड्स बना सकते हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखना, एट लो टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, ओके। ये now one of the my favourite topic अगर हम लोग बात करें इनके एसिडिक बेसिक बिहेवियर की, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है, जो मैं आगे डिस्कस करने वाला हूँ। तो <clears throat> याद रखना आप लोग कि जितने भी ऑक्साइड्स हैं, चाहे तो ऑक्साइड्स हैं, परऑक्साइड्स हैं या ऑल ऑक्साइड्स, इन दोनों ग्रुप की बात कर रहा हूँ, ऑक्साइड्स हो गए, परऑक्साइड्स हो गए, सुपर ऑक्साइड्स हो गए, Are basic in nature, are basic in nature. कैसे नेचर के होते हैं आपके? बेसिक इन नेचर। किसको छोड़ के? एक्सेप्ट, किसको छोड़ के? Except beryllium oxide. Beryllium oxide कैसा होता है आपका? It is amphoteric in nature. याद रखना, it is your amphoteric in nature, this is your amphoteric in nature, ठीक है। बाकी ऑल जितने भी अदर, अ, मेंबर्स होंगे वो सारे के सारे कैसे होते हैं? बेसिक नेचर के होते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपको बात बता देता हूँ, जैसे Lux flood acid base concept है, Lux flood acid base concept, इसका कहना क्या है थोड़ा सा बता देता हूँ, फिर उससे हम लोग बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं। वो ये बोलता है कि आपके पास में जो ऑक्साइड डोनर्स हैं, ठीक है, जो आपके पास में ऑक्साइड डोनर्स हैं ये आपके बेस कहलाए जाते हैं, आपके बेस कहलाए जाते हैं। और जो आपके ऑक्साइड एक्सेप्टर हैं, जो आपके ऑक्साइड एक्सेप्टर हैं ये आपके एसिड कहलाए जाते हैं, ठीक है। एक चीज़ तो आपको थंब रूल ये याद रखना है, ठीक है। दूसरा आपको याद ये रखना है कि जैसे मैं एक रिएक्शन लिख के दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे Na2O को मैंने रिएक्ट कराया H2SO4 के साथ में, ठीक है, तो ये फॉर्म करता है आपका Na2SO4, salt बना रहा है और साथ में क्या बना रहा है आपका वाटर। तो ये हुआ क्या, यहाँ पे आपके पास में बेस था, बेस ने रिएक्ट कराया किसके साथ में, एसिड के साथ में, और क्या बनाया, सॉल्ट प्लस वाटर फॉर्म किया है, ठीक है। तो इस तरह की जनरल रिएक्शन देखते हैं। अब देखो मैं एक चीज आपको थंब रूल समझा रहा हूँ यहाँ पे, फजान्स रूल के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि जनरली मेटल के ऑक्साइड से तो आयनिक कैरेक्टर है, तो जितना ज़्यादा पोलराइजेशन होगा, जितना ज़्यादा आपका क्या होगा पोलराइजेशन होगा, उतना ज़्यादा कोवलेंट कैरेक्टर जनरेट होगा, उतना ज़्यादा आपके पास में कोवलेंट कैरेक्टर जनरेट होता है, है ना। ये तो सिंपल सी बात है, आयनिक कंपाउंड्स हैं एक तरीके से, मेटल और ऑक्साइड्स हैं यहाँ पे, और उतना ही ज़्यादा क्या होगा यहाँ पे एसिडिक कैरेक्टर होगा, उतना ही ज़्यादा क्या होगा आपके पास में एसिडिक कैरेक्टर होगा। और इस बात को मैं प्रूव भी कर सकता हूँ, कैसे, अगर मैं ऑर्डर देखूँ एसिडिटी का, अगर मैं एसिडिटी का ऑर्डर देखूँ तो लिथियम ऑक्साइड से ज़्यादा बेसिक कौन होता है आपका सोडियम ऑक्साइड, उससे ज़्यादा बेसिक कौन होता है, उससे ज़्यादा बेसिक होता है आपका पोटेशियम ऑक्साइड, और उससे ज़्यादा कौन होता है रुबिडियम ऑक्साइड, और उससे ज़्यादा कौन सा होता है सीजियम ऑक्साइड। देखो सीजियम ऑक्साइड में कैटायन का साइज सबसे बड़ा हो गया, और अगर सबसे बड़ा होगा तो पोलराइजेशन सबसे कम करेगा, तो ये वाला कैसा होता है आपका स्ट्रांगली बेसिक, ये तो कैसा हो गया आपका स्ट्रांगली बेसिक, ठीक है। And this one is your weakly basic, ये भी स्ट्रॉन्ग बेसिक है, पर मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, ध्यान से सुनना, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बात बता रहा हूँ यहाँ पे कि जो आपके पास में पोलराइजेशन जितना ज़्यादा होगा उतना कोवलेंट कैरेक्टर होगा, और उतना ही ज़्यादा क्या होगा आपके पास में एसिडिक कैरेक्टर। आपको पता है, अगर आपने फजान्स रूल पढ़े हैं, नहीं पढ़े तो आप लेक्चर देखिए, मैंने उसमें पूरा समझा रखा है इसको, ठीक है, यानी कंपाउंड के जो लेक्चर बना रखे हैं। तो सीजियम का साइज बड़ा हो जाता है, तो सीजियम का साइज बड़ा हो जाएगा तो पोलराइजेशन कम कॉज करेगा, और अगर पोलराइजेशन कम कॉज करेगा तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इसके पास टेंडेंसी है किसके बारे में, इसके पास टेंडेंसी है कि ये आपका स्ट्रांगली बेसिक शो कर सकता है। ये भी आपके स्ट्रॉन्ग बेस ही होते हैं, लेकिन वो आपका सबसे क्या होता है, स्ट्रॉन्ग बेस हुआ है, स्ट्रॉन्ग बेस तो ये भी होते हैं। यहीं पे अगर हम लोग डिस्कस कर लें अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के बारे में, तो अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के भी ऑक्साइड है, लेकिन आपको क्या बोला है मैंने, बेरिलियम ऑक्साइड, ज़्यादा ये मैग्नीशियम ऑक्साइड, फिर आपका कैल्शियम ऑक्साइड, देन आपका स्ट्रॉन्शियम ऑक्साइड और देन आपका बेरियम ऑक्साइड। तो मैंने आपको ये बोला है कि जो बेरिलियम ऑक्साइड है, बेरिलियम ऑक्साइड कैसा है, this one is your how what kind of nature of, इसका नेचर कैसा है याद रखना है, ये आपका एम्फोटेरिक है, एम्फोटेरिक है। तो एम्फोटेरिक में कुछ एक ऑक्साइड्स है जिनको मैं बता देता हूँ आप लोगों को, ठीक है, हम्म, वो कौन कौन से मैं बता देता हूँ, ठीक है। जिंक, ओके, देखो आपके पास में जिंक, जिंक ऑक्साइड है ना, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड, बेरिलियम, बेरिलियम का oxide, chromium C R two O three, gallium G A two O three, then आपके पास में लेड, लेड के दो ऑक्साइड होते हैं पी बी ओ और पी बी ओ टू, और उसी तरीके से टिन, टिन के भी दो होंगे, टिन ऑक्साइड और टिन ओ टू। ये सारे के सारे कैसे हैं, ये सारे के सारे आपके एम्फोटेरिक हैं, याद रखना इनको। Zinc, aluminium, beryllium, chromium, gallium, tin और लेड, टिन, लेड और टिन, या टिन और लेड जैसे भी याद रख सकते हो आप लोग, इसको याद रखना, ठीक है। तो these all are your amphoteric in nature. Now another property that we are going to discuss about the oxide is this कि अगर इन ऑक्साइड्स को मैं वाटर के साथ ट्रीट कराता हूँ, जैसे मैंने सोडियम ऑक्साइड को ले लिया और इसको वाटर के साथ ट्रीट करवा दिया, वाटर को ट्रीट कराने पर क्या फॉर्म करेगा, ये फॉर्म करेगा आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी बेसिक कैरेक्टर आपका जनरेट करेगा। तो ये ऑक्साइड्स क्या करते हैं, oxides on treating with water form oxide hydroxide, oxides on reacting with water, reacting with water form hydroxide, ये आपका हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, ठीक है। <clears throat> ये तो ये भी क्या करेंगे आपका जो बेसिक ऑक्साइड है, तो ये अगर इसका लिटमस टेस्ट करते हैं हम लोग, है ना, लिटमस टेस्ट करते हैं अगर, तो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करेंगे। रेड लिटमस टेस्ट अगर आप करते हो तो ये क्या करेंगे आपका, ये आपका ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देंगे। ये इनके पास प्रॉपर्टी होती है, तो आप लिख सकते हो कि इनके पास टेंडेंसी होती है कि ब्लू टू रेड में कन्वर्ट करने की। जैसे एसिडिक ऑक्साइड जो होते हैं वो क्या करते हैं, रेड टू ब्लू करते हैं, ये क्या कर सकते हैं आपका ब्लू टू रेड में कन्वर्ट कर सकते हैं। लिटमस पेपर की बात करें, अब लिटमस पेपर से ध्यान आया मुझे एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो आपके पास में जो परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स हैं, है ना, परऑक्साइड्स एंड सुपर ऑक्साइड की बात करूं मैं, परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड की अगर मैं बात करता हूं तो परऑक्साइड एंड सुपर ऑक्साइड क्या है, are very good oxidising agent, are very good oxidising agent. ये क्या होता है आपके पास में, बहुत अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं, ये बहुत अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, और इतने अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं कि इनके पास ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है। ब्लीचिंग प्रॉपर्टी क्या है कि देखो लिटमस टेस्ट है जो, ठीक है, लिटमस टेस्ट की अगर हम लोग बात करते हैं, जस्ट अ सेकेंड, मैंने यहाँ पे आपका थोड़ा गलती बता दिया है, just correct this one, red to blue litmus test, basic oxides की बात कर रहा हूँ ना मैं, तो mention it red to blue, ये आपका रेड टू ब्लू टेस्ट देगा, ठीक है, और एसिड के लिए तो, तो यहाँ पे अगर मैं आपको बा, बात कर रहा हूँ किसकी, लिटमस टेस्ट की बात कर रहा हूँ, तो लिटमस टेस्ट इन परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स की, तो पहले क्या करेंगे, रेड टू ब्लू तो करेंगे, रेड टू ब्लू तो करेंगे, लेकिन उसके बाद ब्लू टू किसमें कन्वर्ट कर देंगे, व्हाइट में कन्वर्ट कर देंगे। ब्लू टू व्हाइट में कन्वर्ट करने का मतलब क्या है, इनके पास में प्रॉपर्टी होती है ब्लीचिंग प्रॉपर्टी। ब्लीचिंग प्रॉपर्टी का मतलब क्या है कि डीकलराइज कर देना, परमानेंट ब्लीचिंग एजेंट होते हैं ना ये, ब्लीचिंग एजेंट का मतलब क्या है, डीकलराइज कर देना चीजों को, ठीक है। और ये कैसे ब्लीच है आपके, परमानेंट है, परमानेंट दो तरीके के होंगे, टेम्पररी एंड परमानेंट। परमानेंट है, और परमानेंट भी क्यों है ये भी अगर आप आप जानना चाहो तो ये लिख सकते हो, due to presence of nascent oxygen, due to presence of, due to presence of nascent oxygen, nascent oxygen की प्रेजेंस की वजह से ऐसा होता है, due to presence of nascent oxygen, nascent oxygen present है इसीलिए ऐसा हो पाएगा, ओके, ये ध्यान रखना आप। अब देखो हमने पढ़ा है कि बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और सभी इस बात को जानते हैं कि जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं, मेटल ऑक्साइड जो होते हैं, मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं these are basic in nature, और जो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हैं, नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हैं these are your acidic in nature, है ना। मेटल के ऑक्साइड्स बेसिक है और नॉन मेटल के ऑक्साइड्स कैसे हैं आपके पास में, एसिडिक नेचर के। तो अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि अगर हम इनकी रिएक्शन देखें, जैसे मैंने मान लो Na2O को रिएक्ट कराया किसके साथ में, सी ओ टू के साथ में, तो ये फॉर्म करता है N A two C O three, N A two C O three oxide donor है तो बेस है, ऑक्साइड एक्सेप्टर है तो एसिड है, सिंपल सी रिएक्शन है, <coughs> ओके। उसी तरीके से अगर हम लोग परऑक्साइड की बात करते हैं, Na2O2 अगर मैं रिएक्ट कराता हूँ किससे, CO2 के साथ में, तो ये फॉर्म करता है आपका Na2CO3, ठीक है, तो ये चीज़ है। उसी तरीके से अगर हम लोग के ओ टू को रिएक्ट कराते हैं किसके साथ में, सी ओ टू के साथ में, तो ये फॉर्म करता है K two C O three. Simple सी बात है। ये आपके पास में इसलिए ये रिएक्शन हो रही है क्योंकि यहाँ पे क्या आपके पास में, यहाँ पे आपके पास में है सिंपल आपका थ्री बाई, यहाँ ऑक्सीजन थ्री बाई टू, <clears throat> यहाँ पे सिंपल आपके पास में सी ओ टू प्रेजेंट है जो कि आपका बेसिक ऑक्साइड है। लेकिन अगर हम लोग बात करें किसको लेकर के, अगर हम बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इस चीज़ को समझना, ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। बात ये समझना आप लोग कि अगर मैं यहाँ पे एक न्यूट्रल ऑक्साइड ले लूँ, ठीक है, मैंने ले लिया N A two O two और साथ में मैंने सपोज करके न्यूट्रल ऑक्साइड ले लिया, this is my basic oxide, this is my basic oxide, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, न्यूट्रल ऑक्साइड ले लिया, यहाँ पे मैंने न्यूट्रल ऑक्साइड ले लिया, तो ये फर्दर ये रिएक्शन नहीं शो करता, ठीक है, ये रिएक्शन आपका शो नहीं करता because it is neutral in nature, ठीक है। लेकिन अगर मैंने जस्ट सेकेंड, अगर मैंने एन ए टू ओ लिया, एन ए टू ओ लिया तो ये न्यूट्रल ऑक्साइड है, ये रिएक्शन शो नहीं करता। लेकिन अगर मैंने एन ए टू ओ टू ले लिया, एन ए टू ओ टू ले लिया और इसको सी ओ के साथ रिएक्ट कराया तो ये फॉर्म करता है N A two C O three, it is going to form N A two C O three. अब ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए हुआ स्टूडेंट्स कि जो आपके पास में एन ए टू ओ टू है ये परऑक्साइड है और ये पहले आपका कन्वर्ट होगा एन ए टू में और साथ में देगा आपका नेसेंट ऑक्सीजन। अब ये जो नेसेंट ऑक्सीजन होता है, सबसे पहले जो ये सी ओ है इसको ऑक्सीडाइज करेगा, इसको कन्वर्ट करेगा आपका सी ओ टू में। अब नाउ जो आपके पास में एन ए टू ओ बना था और जो आपके पास में सी ओ टू है, ये दोनों रिएक्ट करके किसमें कन्वर्ट होंगे आपका एन ए टू सी ओ थ्री के अंदर में, ठीक है। तो याद रखना आपके पास में कि पेरोक्साइड, तो यहीं से क्वेश्चन बन जाता है आपका कि जो पेरोक्साइड है, पेरोक्साइड आपका सी ओ के साथ रिएक्ट होता है, लेकिन सिंपल ऑक्साइड आपका सी ओ के साथ रिएक्ट नहीं होता है। रीजन क्या है, यहाँ पे आपका नेसेंट ऑक्सीजन दे देता है जो कि आपका रिएक्ट करेगा, ठीक है। और इसका एक बेसिक सा एग्जांपल मैं आपको बता दूं, बहुत जगह ये क्वेश्चन पूछा जाता है और मतलब आप लोग क्लास ट्वेल्थ में जाके उसको पढ़ेंगे, क्या बोलते हैं, क्रोम, क्रोम, क्रोमियम के बारे में पढ़ेंगे, क्रोमियम सॉल्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, तो वहां पे भी ये इंपॉर्टेंट थंब रूल बना के रखिए। रूल ये है कि आपके पास में कोई भी क्रोमियम है अगर, है ना, तो जनरली अगर any, any chromium compound in plus three oxidation state, any chromium compound, any chromium compound in plus three oxidation state, अगर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है, on reaction with, on reaction with alkaline oxide, alkaline oxide converts into chromate, वो किसमें कन्वर्ट होगा आपका, कन्वर्ट्स इनटू क्रोमेट।
परऑक्साइड की प्रेजेंस में क्या होने वाला है आपके पास में, वो आपका कन्वर्ट होने वाला है क्रोमेट में। तो देख लेते हैं किस तरीके से आपके पास में सी आर सी एल थ्री है, अगर एन ए टू ओ टू है तो यहाँ पे आपके पास में क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट है plus three, N A two O two है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि ये किसमें कन्वर्ट होगा आपका N A two C R O four में, क्रोमेट में, C R O four two minus N, है ना। साथ में आपका क्या निकलने वाला है, साथ में निकलने वाला है आपका एन ए सी एल और N A O H, sodium hydroxide base बनाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना कि किस तरीके से आपका ये रिएक्शन आपकी फॉर्म होती है, ठीक है। सो कोई भी आपका, कोई भी आपका प्लस थ्री का ऑक्सीडेशन स्टेट का सॉल्ट होगा वो इस तरीके से आपका कन्वर्ट होगा। जैसे कि और भी है, जैसे F E C R two O four है, basically F E C R two O four बनता है किससे, F E C R two O four बनता है आपका F E plus F E O plus C R two O three. तो अगर मैं इसको रेड कराता हूँ किसके साथ में, एन ए टू ओ टू के N A two C O three, यानी हमारे पास में एक बेस है और साथ में ओ टू है, ओ टू हमारे पास में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा, ठीक है। तो ये कन्वर्ट कर देता है इसको plus three N A two C R O four में, N A two C R O four में, ठीक है। तो अल्कलाइन ऑक्साइड्स के साथ में आपका ये प्रॉपर्टी है, इसको आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। तो <clears throat> ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया आपका, अ, रिएक्टिविटी विद ऑक्सीजन के बारे में। फर्दर हम लोग केमिकल प्रॉपर्टीज़ को आगे बढ़ाएँगे और, और देखेंगे किस तरीके से कार्बोनेट्स का फॉर्मेशन होता है और हेलोजेंस के साथ रिएक्टिविटी होती है। तब तक के लिए आप लोग चैनल के साथ बने रहिए और लेक्चर्स को देखते रहिए एंड शेयर कीजिए अमंग योर फ्रेंड्स, ताकि उनको भी इन लेक्चर का बेनिफिट मिल सके और वो भी इस, अ, को सीख सकें। Apart from that give your feedback, give your comments कि हमें क्या-क्या और, उम, किस-किस चीज़ों में आपको ज़्यादा डाउट है, और अगर आपको कुछ क्वेरी करनी है तो you can ask me out my contact number. This is my contact number, and apart from that you can also reach me out through my mail ID krishnadatt twelve at the rate gmail dot com. So thank you dear student, thank you for being with, with, with us and keep learning this lecture.